तो हाई अबरिवन देखने से पहले पहले सब्सक्राइब कर दो बैल आइकन का जो आइकन दिया है आप लोग प्रेस कर दो उसके बाद वीडियो में आके बढ़ते हैं कुछ लोग देखो एक सिमिलर कोश्चन की यूप या नहीं आएगा वोट इस द रीजन यूप यू गया है क्या को टेक्स वी इंडिया से जानने वाला है इतने सारे कॉश्चन सेम इंडेक दो कर नहीं सबके सेम डाउट से तो चलो आज इसी टोपिक आपर बाते करने वाले within a few minutes I'll clear all of your points and आपको कुछ ultimate solutions भी देने वाले हों जिनके तो आप deposit कर सकते हैं क्योंकि कुछ लोग है issue face कर रहे हैं basically deposit करने में जिससे deposits की count भी कम होती जा रही है दीरे-दीरे क्योंकि आप लोग को exactly पता नहीं है how to use crypto for deposit that will be our next content this video में हम बात करने वाले what is the issue कोटेक्स रहेगा जाएगा UPI आएगा net banking आएगा या नहीं आएगा and one more thing अगर आपको कोटेक्स के binary options के forex crypto Indian stock market किसी भी segment के calls, tips, guidance, learning कुछ भी चाहिए वीडियो के description में telegram channel की link देखे रखे हुई है फटा फट जाओ, join करो, so basically देखो यहां पे मेरे जो funds थे हो मैंने basically withdrawal कर लिया है यहां पे e-payments के section में आप लोगो को UPI net banking सब कुछ देखने को मिलता था, but as of now it is not available, बाकी सारे options available and you can use any of them, सबसे simple है, you can go with Binance पे और you can go with UST Tether TRC20 that is network, इसके साथ आप लोगो deposit कर सकते हैं, 80% of you don't know that how to operate crypto, how to operate Binance and how to deposit via this particular method, so इसके ओपर पी एक वीडियो बनाया हुआ है है shortly I will publish it after this particular video as well, basically UPI का कैसा है अभी, मैं आप लोगो को simply बता देता हूँ, UPI जो है अभी इंडिया में unavailable रहेगा कुछ time के लिए, क्योंकि the reason is quite simple, कि UPI के जो इंडिया के financial operators है कोटेक्स के, UPI लगा लो आप net banking लगा लो या कोई भी Indian payment methods लगा लो, जो भी आप use करते हो, whatever will be prefer available for you, Indian methods इसलिए available नहीं है क्योंकि कोटेक्स के पास, इंडिया में कोई भी ऐसा trustable vendor नहीं है, जो उनकी payments को, उनका financial department की responsibility ले सके, और उसको अच्छे से निभा सके, और उसको proceed कर सके, आपके deposits को, withdrawals को, एकदम like smooth way में perform कर सके, basically हुआ क्या है कोटेक्स के साथ, आप लोगो को देखने को मिलती है, कभी भी एक similar company देखने को नहीं मिलती है, basically reason is quite simple कि, इंडिया में financial operators कोटेक्स हायर करता है, and the financial operators, scams, कोटेक्स, and उसके बाद वो चले जाते हैं, आप लोग जाते हैं, आप लोग जो है, टिकिट्स करने लग जाते हैं, वो उनसे response मांगते हैं, वो एक दो दिन response देते हैं, and basically देखो, बाहर की company है, if they will raise a case, तो कोई ऐसा major vote रहने वाला है, नहीं क्योंकि, बता होगा आप लोग को भी, बताने की ज़रूरत नहीं है, फील्डी binary options है, ये trust का issue आ रहा है, and UPI, net banking, ATM, phone पे, Google पे, सब चीज़े अभी के लिए, unavailable रहने वाल आपको एसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, and I can bet बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा, बिनोमो इतने scams करके, OLEM trade इतने scams करके बैठा हुआ है, आप लोग के पैसे इतने फसे हुए है, and Kotex में तो even आस्ता कैसा कोई raise हुआ नहीं है, and this is the most trusted, most relevant, most intelligent, most innovative, हर एक तरीके से best Kotex as of now, तो भागने वाला तो नहीं है, इस चीज की guarantee तो I can take with very much shortage, जो अपना UPI का, net banking का, so basically यह जो है, यह बहुत जल्द वापिस आ जाने वाला है, इत में take I think 15 days, 20 days, max to max, यहां से 15-20 दिन और किछने वाले है, उसके अंदर अंदर पूरी चीज़े set up हो जाएगी, and अच्छे से smooth way में आप लोगों को एक बार फिर से experience करने को मिलेगा, UPI, net banking, Paytm, phone पे, Google पे, सब चीज़े वापस आ जाएगी, क्योंकि हमें deposit करना आता न देना है, and download करने के बाद, आप लोगो को simply उसे के साथ deposit and withdrawals को proceed करना है, काफी जादा smooth रहेगा, अभी हमें इसी के साथ एक और पार्ट I am going to record, and उसमें मैं आप लोगों को clearly explain करने वाला हूं, that how you can go with Binance Pay, crypto के जितने भी methods है, जितने भी methods है, crypto Ethereum, यह सब चीज़े आप लोग को देखने को मिल जाएगा, finally, I hope kit out clear हो गया होगा, codex India से नहीं भागेगा, UPI बहुत जल्द वापस आजाएगा, अभी के लिए temporarily UPI गया है, एक और चीज में बता देता हूं, आप लोगों को वीडियो एंड करने से पहले, कि आपके जितने भी deposit spouts फसे हुए है, UPI के, just raise a ticket, ticket raise करने का formalizing, exactly, quite simple, help पे जाना है, contact customer support पे tap करना है, deposit withdrawal पे tap करना है, options आप लोगों के सामने clear है, fund से have been debited, and आये नहीं अभी तक, या फिर withdrawal request प्रोसेस हो चुका है, बट पेमेंट अभी तक आया है, simply request जो है वो raise करना है हम लोगो यहाँ पे, and that's it, उसके बाद आप लोग जितना भी इस हो, या फिर आपका जो amount फसा हुआ है, कोटेक्स में, या फिर कोटेक्स से आया नहीं है, या कोटेक्स में deposit नहीं हुआ है, जो आप लोगो ने deposit किया था, that will be cleared within coming 21 days, and I hope this is the ultimate video for all your doubts, की कोटेक्स जाएगा नहीं, UPI कब तक आएगा, and हमारे जो पैसे फसे हु क्लियर हो चुके होंगे, and next video में, you will get to know that how you can deposit via Binance, step by step आप लोगो को में बताने वाला हूँ, किस तरीके से account बनाना है, किस तरीके से verification कराना है, किस तरीके से उसके बाद, UPI से आप लोग, peer-to-peer method के तरू, crypto buy करके and deposit कर सकते हैं, still if you have any doubt, just put and write down into comment section, उसको definitely देखा I hope or if you had enjoyed the video, I'll see you all into the next video, till then bye bye, love you all, trade safe, trade well, see you all into the next video